हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं बच्चों आप सब बहुत अच्छे होंगे। बच्चों बहुत सारे लोगों के comment आ रहे थे, तभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। बहुत सारे लोगों के comment हैं कि Csjmu के आप लोगों को पता होगा कि बच्चों आप सभी के जो result हैं, जैसे B A, B S C, B com के सभी के जो result हैं थर्ड ईयर के आ चुके हैं, फाइनल ईयर के सभी के छात्रों के आ चुके हैं और पीजी में भी कुछ कोर्सेज़ के आए हैं। तो अब काफ़ी सारे बच्चों को डाउट हो रहा कि सर हमारा जो Csjmu private result कब तक आएंगे, यानी कि प्राइवेट result कब तक आएगा, क्या आ चुका है, इसके लेकर भी डाउट हैं बच्चों के। और साथ ही बैक पेपर वालों को और Ex जो फॉर्म भरे थे उन बच्चों का result कब तक आएगा, इसके बारे में पूरी जानकारी आपको वीडियो में बताऊंगा। क्या result आ चुका है, काफ़ी सारे बच्चे ये भी comment करके टेलीग्राम पे बता रहे हैं कि हालांकि आप सभी लोग जो स्टूडेंट हैं बहुत अच्छे हैं कि जब result आ जाता है खुद टेलीग्राम पे काफ़ी बच्चे इन्फॉर्म कर देते हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोग टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाना। तो यहाँ पर जो डाउट है कि प्राइवेट result, साथ ही बैक पेपर और Ex फॉर्म का जो result है वो कब तक आएगा, क्या result आ चुका है, तो सबसे पहले तो आपको मैं डाउट क्लियर कर देता हूँ। जो काफ़ी सारे बच्चे यहाँ पर देख सकते हैं, comment भी किए हैं। यहाँ पर सभी के आपको मैं comment एक बार दिखा देता हूँ, वरना आप लोग ऐसे ही बोलोगे कि वीडियो बना देते हो। तो यहाँ पर भाई ने comment किया है कि प्राइ-, BA private third year का result कब तक आएगा भैया, तो यहाँ पर इन्होंने comment किया। उसके बाद से हम यहाँ पर नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पर मैंने, अगर आप लोगों ने अभी तक result चेकआउट नहीं किया है, जो, जो आपके जो result हैं BA, BSc, BCom के हैं रेगुलर वालों, तो यहाँ पर डायरेक्ट Link मैंने दिया था टेलीग्राम से, आप लोग डायरेक्ट Click करके आप result को चेकआउट कर सकते थे। उसके बाद से यहाँ पर इन लोगों ने comment किया है कि आप लोग देख सकते हैं कि क्या नाम है इनका, यहाँ पर देख सकते हैं अमन गुप्ता ने comment किया है कि BSc Ex student का result kab ayega। उसके बाद से और भी यहाँ पर comment हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने comment किया प्राइवेट वाले कैसे देखें result। उसके बाद से यहाँ पर BA third year का, उसके बाद से यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने comment किया है और भी आपको मैं comment दिखा देता हूँ। उसके बाद से यहाँ पर भैया बैक पेपर का result कब तक आएगा, देखिए बहुत सारे लोग comment कर रहे हैं, ये सब लेटेस्ट comment हैं जो मैं निकाल रहा हूँ। उसके बाद से मैंने इनको जवाब भी दिया था कि भैया बैक पेपर का result कब तक आएगा, नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आ रहा है, तो ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। उसके बाद से यहाँ पर मैंने इनको बताया भी था कि ऐसा नहीं है कि मैं किसी को रिप्लाई नहीं देता हूँ तो इसका मतलब मैं comment पढ़ता नहीं हूँ, मैं comment डेली पढ़ता हूँ। अगर मैं एक एक करके सभी को रिप्लाई दूंगा तो मैं वीडियो कब बनाऊँगा, यानी कि मेरा टाइम जो है रिप्लाई में ही निकल जाएगा। इसलिए मैं सभी के जो comment होते हैं, चाहे Instagram में हो चाहे टेलीग्राम में हो, सभी के comment मैं पढ़ता हूँ, उसके बाद से उस पर कंप्लीट वीडियो बना देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने देख सकते हैं सभी छात्र जो comment कर रहे हैं private result, back result, Ex result kab ayega, जल्द वीडियो आ रहा है आपके comment पर। तो मैंने आपसे वादा किया था कि जल्द वीडियो आ रहा है, तो फाइनली मैंने शाम को ये वीडियो डाल रहा हूँ। उसके बाद से और भी यहाँ पर comment आपको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको comment इतने सारे हैं जो मैंने मेन मेन comment लिया है, और भी comment हैं आपको मैं दिखा देता हूँ।
अब यहाँ पर बच्चों देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्होंने comment किया B S C E X student का result kab ayega। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने क्या दिया है कि कुछ स्टूडेंट ये बोल रहे हैं कि result आ चुका है। देख सकते हैं B S C E X student का result kab ayega, इन्होंने comment किया तो एक बंदे ने यहाँ पर, एक जो स्टूडेंट है उन्होंने यहाँ पर रिप्लाई दिया है कि आ गया है। उसके बाद इन्होंने फिर से कहा नहीं आया है, तो वो बोला नहीं आया है भैया, मेरे फ्रेंड का आ गया है इसलिए मैंने बताया है यहाँ पर, इसलिए बताया, ये लोग यहाँ पर बता रहे हैं। तो ये बता दीजिए कि कैसे चेक करें, इन लोगों ने पूछा भी है तो इन लोगों ने नहीं बताया। तो अब आपको मैं डाउट ये क्लियर कर देता हूँ कि क्या result आया है या नहीं आया है। तो बच्चों हम result वाले सेक्शन पर आ चुके हैं। इसके बाद से यहाँ पर हम आपको सेलेक्ट करके दिखा देते हैं यूजी में अगर प्राइवेट वालों का result आया होता, बैक पेपर वालों का result आया होता, ई एक्स वालों का result आया होता, तो यहाँ पर जो अभी सिर्फ रेगुलर दिख रहा है, यहाँ पर नीचे एक कॉलम हो जाता प्राइवेट का और नीचे कॉलम हो जाता बैक पेपर का और ई एक्स का, सारे कॉलम यहाँ पर आ जाते हैं। तो बच्चों आपको परेशान नहीं होना है, अभी जो result आया है वो सिर्फ रेगुलर वालों को आया है। बात रही प्राइवेट की, तो देखिए Kanpur University कब क्या करती है, कब कौन सा नोटिस निकालती है, इसका अलग से भी नोटिस निकाल के बताती नहीं है कि हाँ हम ये result जारी कर रहे हैं। जैसे कि लखनऊ यूनिवर्सिटी कोई भी result जारी करती है, कोई भी इन्फॉर्मेशन होती है तो सबसे पहले वो नोटिस बॉक्स में डाल देती है कितने कोर्सेज़ का result आया है, जो कि Kanpur University ऐसा नहीं करती है। आपको वेबसाइट को चेकआउट करते रहना है, करते रहना है, तभी आपको पता चलेगा। Kanpur University इसमें कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं देती है कि भैया आपका जो result है वो आ चुका है। तो मैं लगातार चेकआउट करता रहता हूँ, उसके बाद आपको यहाँ पर अपडेट देता हूँ। तो भैया अब आपको मैं बता देता हूं कि आपका जो result है वो कब तक आएगा। बच्चों आएगा तो यहीं पर आप शो हो जाएगा प्राइवेट का, उसके बाद बैक पेपर का, उसके बाद ई एक्स का। तो अब बात आ जाती है कि आपका जो result है वो कब तक आएगा। तो देखिए बच्चों result तो सभी कोर्सेज़ का आ चुका है और रही बात रेगुलर वालों की, सभी कोर्सेज़ का लगभग लगभग आ चुका है। पीजी में कुछ कोर्सेज़ बचे हैं, उनका भी आना है, तो पीजी वाले घबराएं मत। कल मैं वीडियो बनाऊंगा कि पीजी में किन किन कोर्सेज़ का result आया है। तो अभी जो result आएगा, अब सिर्फ बचा है रेगुलर और रेगुलर का आ चुका है, उसके बाद बचा है प्राइवेट वालों का, बैक पेपर वालों का। तो बहुत जल्द उम्मीद है, मैं आपको जो अपने अकॉर्डिंग बता रहा हूँ कि आप सभी का जो result है बच्चों वो जुलाई के अंदर में ही आ जाएगा, उम्मीद ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी Kanpur University से कोई भी नोटिस नहीं मिल पा रही है, मैंने कॉल भी लगाया तो वहाँ पर नहीं लग रही है। तो बाकी मुझे जो आइडिया है कि मुझे जो उम्मीद है हर बार का जो रहा है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि जुलाई के लास्ट तक आपका जो बच्चों result है वो आने की उम्मीद है प्राइवेट और बैक पेपर और ई एक्स का। अगर जुलाई में नहीं आता है तो आ, आपका जो result है वो अगले महीने में आने की पूरी पूरी उम्मीद है। वैसे तो उम्मीद यहाँ पर लगाई जा रही है कि जुलाई के लास्ट वीक तक आपका जो result है, लास्ट तारीख तक आपका result आ जाएगा। अगर जुलाई में नहीं आता है तो फिर अगस्त में आपको वेट करना पड़ेगा 10 के पहले पहले, यानी कि ये दस तक आपका जो result है, जुलाई के बाद अगस्त आएगा, अगस्त में आपका result आने की उम्मीद है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट Video में बच्चों। अगर आपको कोई भी comment है, कोई भी सवाल जवाब है तो मुझे टेलीग्राम पे और Instagram पे मुझे comment कर सकते हैं बच्चों। मिलते हैं किसी नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय बाय।